ठेकेदारी प्रथा जो है वो इस काम के लिए सबसे ज़्यादा घातक है।
जो कि बहुजन समाज के निजी जीवन में घुस चुके हैं। जैसे ही ब्राह्मण के निजी जीवन में घुसना शुरू करेंगे तब ब्राह्मण चिल्लाएगा। मूंछों पे और शमशान घाट पे तो हमने अपना हिस्सा ले लिया, अब बात कीजिए संसाधनों में कब देंगे, नौकरियों में कब देंगे, रिप्रेजेंटेशन कब देंगे।
क्या है?
देखिए, मुसलमान तो BJP को नहीं मानता है।
कि जहां बिजनेस है, जहां धन है, वहां सवर्ण है। धर्म तो सिर्फ ऊपर ऊपर से बचवाना है, जहां पैसे की बात आएगी सवर्ण वहां जाएगा।
इस देश के लिए सबसे शर्मनाक खबर है। आज फिर से शेड्यूल कास्ट हिंदू, चार हिंदुओं की मौत गटर में डूबकर हो गई। बस फर्क इतना है कि वो सवर्ण हिंदू नहीं है, वो पिछड़ा हिंदू नहीं है, वो आदिवासी हिंदू नहीं है, वो किसान हिंदू नहीं है, वो शेड्यूल कास्ट हिंदू है। मेरे साथ चार खास मेहमान हैं। फजील भाई हैं, अल्पसंख्यक समाज से हैं, मैं पिछड़ा समाज से हूँ, ये शेड्यूल कास्ट हिंदू है, मैं भी ओबीसी पिछड़ा हिंदू हूँ और ये सवर्ण हिंदू हैं। मोहन भागवत ने कहा है कि अपने बच्चे को अंग्रेजी मत पढ़ाइए। उन्होंने ये भी कहा है कि सरकारी नौकरी के पीछे मत भागिए। हाँ, उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि मूछ रख सकते हैं, मंदिर में आ सकते हैं और शमशान सबका एक होगा, सबकी राय भी जानूंगा, लेकिन सबसे पहले वही, कब तक मरता रहेगा दलित हिंदू। सर, चार लोगों की फिर फरीदाबाद में मौत हुई है। क्या इस देश में जो दलित हिंदू हैं उनकी जान की कोई कीमत नहीं और कब तक लोग मरते रहेंगे और इसका रास्ता क्या है?
नमस्कार, धन्यवाद। ये सीवर डेथ का जो कल की घटना है वो नई घटना नहीं है। ये पिछले 2017 का डेटा जो है, दिल्ली में 50 के लगभग मौत सीवर में हो चुकी है पिछले पाँच साल में। और ये कल की जो घटना हुई है ये फरीदाबाद में हुई है और एक हॉस्पिटल में, जी 50 लोग पिछले पाँच साल में मर चुके हैं सीवर में।
ये फरीदाबाद की है, एनसीआर के, हाँ। सिर्फ दिल्ली में पचास लोग मरते हैं।
और ये सोशल मीडिया का धन्यवाद करना चाहिए कि ये बातें सब उजागर हो जाती हैं, प्लेटफॉर्म पे आ जाती हैं, डोमेन में आ जाती हैं, पब्लिक डोमेन में। अदरवाइज़ पूर्व में घट ये सीवर की डेथ होती थी मगर उनको दबा दिया जाता था पुलिस और प्रशासन के द्वारा। अब सोशल मीडिया एक्टिव हो गई है तो पब्लिक डोमेन में खबरें तुरंत आ जाती हैं।
अब कंपनसेशन कुछ मिलता है, कुछ कंपनसेशन मिलता है, कोई फैसिलिटीज़ है या कैसे, या जो सरकारी नौकरी में है जो उनको अगर उनकी डेथ होती है तो कुछ प्रावधान है, जो प्राइवेट रूप से हायर करते हैं उनके लिए कोई प्रावधान है?
सर, कोई भी प्रावधान नहीं है सरकारी नौकरी वालों के लिए भी। सरकारी नौकरी का इतना है कि उसको जो है, जो भी उसके ड्यूज़ होते हैं वो मिल जाते हैं और परिवार के लोगों को नौकरी दे दी जाती है एक। और अभी तक हम लोगों ने कई बार डिमांड की थी, जैसे कोरोना में जो स्वच्छ कर्मी मरे थे कि भाई एक करोड़ रुपए दिया जाए इनको और इनको स्वस्थ स्वच्छता सैनिक का शहीद का दर्जा दिया जाए। तो जो सीवर में उतरता है अपनी जान जोखिम में डाल करके, तो पहले तो ये सब जो है ये manual probation of manual scavenging act का वायलेशन है। इस पे स्थानीय निकाय और सीधे सीधे जो डीसी है उसकी जिम्मेदारी बनती है कि उसके क्षेत्र में ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों नहीं जो मापदंड है, जो सेफ्टी रेगुलेशंस है, सेफ्टी इक्विपमेंट्स है, वो क्यों नहीं प्रोवाइड किए जाते। ठेकेदारी प्रथा जो है वो इस काम के लिए सबसे ज़्यादा घातक है। ठेकेदार, ठेकेदारों का कोई जवाबदेही नहीं है। क्यों?
अच्छा चलिए, आप लोग जो शेड्यूल कास्ट हिंदू हैं वो सेप्टिक टैंक में उतर के हर साल पूरे देश में हजारों मौत होती है। बिजवारा विल्सन को इसके लिए मैग्सेसे भी मिला है, वो लगातार कैंपेन भी चला रहे हैं। National Dastak की कोशिश होगी कि उन तक पहुंचकर इस बात पर अब बात की जाए। मोहन भागवत ने कहा है, जिनकी सरकार चल रही है, कि अब शेड्यूल कास्ट हिंदू मोछ रखने पर नहीं मारे जाएंगे, आप मंदिरों में जा सकते हैं, आपका शमशान घाट भी अब एक साथ होगा, बस अंग्रेजी पढ़ना छोड़ दीजिए और नौकरी के पीछे मत भागिए। क्या राय है आप लोग की शेड्यूल कास्ट हिंदू होने के नाते?
सर, मैं शेड्यूल कास्ट हिंदू होने के नाते मोहन मोहन भागवत जी की बात को मैं कंडेम करता हूँ, क्योंकि अंग्रेजी एक संपर्क भाषा है और उसी के माध्यम से देश की आज़ादी भी तभी मिली हम सबको कि अंग्रेजी आ गई, सब लोगों ने अंग्रेजी पढ़ी। अदरवाइज़ तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ बोलने वाले लोगों का एक दूसरे से संपर्क नहीं होता हिंदी भाषी क्षेत्र क्षेत्र के लोगों से। अंग्रेजी संपर्क भाषा है और उसको पढ़ना चाहिए और उसको सभी को पढ़ना चाहिए।
नहीं तो अब तो देश आज़ाद नहीं कराना है ना, अब वो कह रहे हैं कि अब आओ अंग्रेजी छोड़ दीजिए, अंग्रेजों की भाषा है,
सर, अंग्रेज़ों की भाषा नहीं है, ये आम भारतीयों की भाषा है। जो लोग हिंदी भाषी हैं उनको बहुत अच्छे नज़रिए से नहीं देखा जाता। मैं दिल्ली मेट्रो की बात कर रहा हूँ, नौकरियां तो मिलती ही नहीं है।
नौकरियां नहीं मिलती है।
और उनको अगर वो कहीं बातचीत करते हैं कहीं किसी सोशल गैदरिंग में और अंग्रेजी नहीं बोलते हैं तो उनको जो है वो उसको अच्छे दृष्टि से नहीं देखते लोग।
नहीं तो ये ये तो मुझे लग रहा है मूछ रखने देंगे मतलब शेड्यूल कास्ट पर हमला होता था, घोड़ी नहीं चढ़ने देंगे शेड्यूल कास्ट पर हमला होता था, शमशान घाट अलग होगा शेड्यूल कास्ट के साथ ही भेदभाव होता था। तो मुझे तो इशारा उन्हीं की तरफ लग रहा है कि आप लोग नौकरी का जो पीछा कर रहे हैं वो छोड़ दीजिए। क्या आप लोग सरकारी नौकरी छोड़ने के लिए तैयार हैं?
सर, सरकारी नौकरी ज़रूर छोड़ देंगे, मगर देश में जो संसाधन है उनका समान भागीदारी, समान बंटवारा होना चाहिए। जो एग्रीकल्चर लैंड है। जब देश आज़ाद हुआ था उससे पहले जमींदारी प्रथा थी। जमींदारी प्रथा के अंतर्गत किसान जो हल जोता हल जोतता था वो किसान मालिक नहीं होता था। भारत सरकार ने आज़ाद होने के बाद किसान को हल जोतने वाले को मालिक बना दिया। मगर आप ये देखिए कि जब नौकरियाँ सिर्फ शेड्यूल कास्टों के हिस्से में नौकरियाँ ही हैं और इन नौकरियों के कारण ही कुछ प्रतिशत लोगों का जीवन स्तर बदला है, जो कि इनको बिल्कुल भी नहीं पच रहा है।
तो धर्म के लिए आप लोग इतना भी नहीं करेंगे?
सर, धर्म जो है वो हमारी आंतरिक मान्यता है और धर्म जो है वो घर में, मंदिर में या घर के अंदर मानने वाली चीज़ है। धर्म हमारे जीवन स्तर को कहीं भी नहीं बढ़ाता है। जीव उल्टे हम लोग जो है आए दिन हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं कि धर्म के नाम पर ही लोगों को प्रताड़ित किया जाता है।
अच्छा चलिए, एक सवर्ण हिंदू हैं, पत्रकार भी हैं, National Dastak से, आपको क्या लगता है सवर्ण हिंदू मान लेंगे जो पढ़े लिखे भी हैं, खाए अघाए भी हैं, जिनके पास शहर है, जमीन है, जुडिशियरी है, मीडिया है, कॉलेज यूनिवर्सिटी है, ब्यूरोक्रेसी है, चाहे वो स्मृति ईरानी हो, रविशंकर प्रसाद हो, एस जयशंकर हो, इन सब के बच्चे विदेश पढ़ते हैं, ये लोग मान लेंगे मोहन भागवत जी बहुत पूजनीय हैं?
नहीं सर, पूजनीय जितने भी हो जाएं लेकिन मानेंगे नहीं। ये जो संस्कृति का टोकरा है वो सिर्फ S C S T O B C के सर पे ये ढोला ढुलाने की कोशिश कर रहे हैं, और जितने भी इनके बच्चे हैं वो सभी पाश्चात्य संस्कृति से पूरी तरीके से इन्फ्लुएंस्ड हैं। और पाश्चात्य संस्कृति इस शब्द को ही एक बहुत ही बुरा बना दिया गया है कि ये बिगाड़ देता है हमारे बच्चों को।
तो इतने बड़े RSS राष्ट्रवादी संगठन है, सारे सवर्ण समाज के लोग उसका समर्थन करते हैं और बात नहीं मानेंगे?
और ये केवल बिल्कुल समर्थन करेंगे, बिल्कुल समर्थन करेंगे, लेकिन चुनावी तौर पे समर्थन करेंगे। लेकिन आप जिस दिन वो उनके निजी जीवन में घुसना शुरू करेंगे, जो कि बहुजन समाज के निजी जीवन में घुस चुके हैं, जैसे ही ब्राह्मण के निजी जीवन में घुसना शुरू करेंगे तब ब्राह्मण चिल्लाएगा, तब ब्राह्मण बोलेगा नहीं भैया ये डिसीजन हमारा है, हमारे बच्चे कहाँ पढ़ेंगे, कौन सी भाषा बोलेंगे। ये हवन करवाने के टाइम पे संस्कृत को बहुत मानते हैं, लेकिन जहां बात आ जाती है कि जी नौकरी चाहिए, नौकरी संस्कृत से थोड़ी मिलेगी। अंग्रेजी ग्लोबल लैंग्वेज है, अगर आपको पूरे विश्व से जुड़ना है, अगर आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, हाईएस्ट पेइंग जॉब चाहिए, तो आपको अंग्रेजी पढ़नी पड़ेगी। और ब्राह्मणों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। और ये अंग्रेजी ना पढ़ने का जो बोझ डाल रहे हैं।
हम तो सोच रहे थे सत्या नडेला, सुंदर पिचाई, इंदिरा नूई, ये सब नौकरी छोड़ के भारत आ जाएंगे हिंदी को मजबूत करने।
हाँ, नहीं नहीं, ये बेवकूफाना है सर। ये हिंदी का प्रेम इनका सिर्फ हिंदी पखवाड़े में दिखाई देगा। ये हिंदी के चार साहित्य साहित्यकारों के नाम नहीं जानेंगे, लेकिन बात ये करेंगे कि हमें हिंदी को सर्वश्रेष्ठ बनाना है, संस्कृत को सर्वश्रेष्ठ बनाना है।
अच्छा, ये जो शमशान घाट में सबको बराबर का मौका, मंदिर में चढ़ावा के लिए सबको बराबर का मौका, मूछ रखने पर, इसको सवर्ण समाज एक्सेप्ट कर लेगा कि चलो ये मान लेते हैं, ये करने दीजिए?
हम्म हम्म नहीं नहीं, ये तो मजबूरी में करना पड़ेगा क्योंकि केस हो जाएगा, ये तो मजबूरी में करना पड़ेगा। लेकिन भागीदारी की बात है। आरजेडी का सुबह एक कमेंट आया है इस पे मोहन भागवत जी की बात पे कि जी मूछों पे और शमशान घाट पे तो हमने अपना हिस्सा ले लिया, अब बात कीजिए संसाधनों में कब देंगे, नौकरियों में कब देंगे, रिप्रेजेंटेशन कब देंगे। जहां
तो सवर्ण हिंदू नहीं मानेगा RSS मोहन भागवत की बात,
नहीं मानेगा, जब जब भी निजी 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 जीवन में घुसने की बात आएगी तब तब सवर्ण RSS का विरोध करेगा।
तो धर्म कैसे बचेगा?
धर्म तो सिर्फ ऊपर ऊपर से बचवाना है, जहां पैसे की बात आएगी सवर्ण वहां जाएगा। हमेशा मैं पिछले दिनों में हमारी बात हो रही थी कि मदरसे कौन चलाता है, सर बात कर रहे थे मदरसे कौन चलाता है, कि जी मिश्रा जी मदरसे चलाते हैं। मैंने क्या बोला था आपको कि जहां बिजनेस है, जहां धन है, वहां सवर्ण है।
जहां धन है वहां सवर्ण है, बहुत मारक लाइन है। आप आइए इधर साहब, फजील साहब, आप लोग तो राष्ट्रपिता घोषित कर दिए मुस्लिम के, मुस्लिम समाज के तमाम मठाधीशों ने, तो क्या आप लोग मानने जा रहे हैं भागवत जी की बात कि भैया हम अपने बच्चों को अंग्रेजी नहीं पढ़ाएंगे और सरकारी नौकरी में नहीं जाएंगे?
देखिए, भागवत जी तो मुसलमानों के लिए कुछ बोले नहीं।
अरे उन्होंने भारत में मुसलमान नहीं है क्या? भारत के लोगों के लिए बोला है।
नहीं नहीं, उन, भारत में मुसलमान उनके हिसाब से नहीं है। आपको बधाई है कि अब घोड़ी पर चढ़ने के लिए उन्होंने बोल दिया है कि घोड़ी पर चढ़ के शादी कर सकते हैं। सत्तर साल में आप यही पा पाए, वो भी C S C S T के लोग, कि घोड़ी पे चढ़ सकते हैं, मूँछ रख सकते हैं। जहाँ चांद पे दुनिया पहुँच गई, अभी हमारे देश का दलित जो है, इतनी देश में उपलब्धि हुई उसकी सत्तर साल में।
नहीं, वो तो हम समझेंगे, वो शेड्यूल कास्ट के हैं रिप्रेजेंटेटिव। मुसलमान मानेगा कि नहीं उनकी बात जिसने राष्ट्रपिता घोषित किया है?
देखिए, मुसलमान तो BJP को नहीं मानता है, वो तो RSS जो है, एंटी मुस्लिम आइडियोलॉजी, जब से देश आज़ाद हुआ
तो आप लोग इंग्लिश पढ़ाएंगे बच्चों को,
पढ़ा ही रहे, आगे भी पढ़ाएंगे। हम तो मदरसे में भी पढ़ा रहे हैं।
नौकरी के पीछे रहेंगे, नौकरी छोड़ देंगे।
अंग्रेजी में मुसलमान के साउथ इंडियन में जितने भी मदरसे मिलेंगे आपको, सब इंग्लिश में कुरान पढ़ाते हैं। कुरान का ट्रांसलेशन इंग्लिश में, वो लोग तकरीर भी इंग्लिश में देते हैं।
तो मतलब आप लोग नहीं मानेंगे मोहन भागवत जी की बात?
नहीं, मोहन भागवत जी की बात जो है कैसे माना जा सकता है?
तो राष्ट्रपिता घोषित कर दिया आपके उलेमा ने, राष्ट्रपिता घोषित किया है।
भाषा, भाषा पे नहीं, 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 भाषा जो है ना, सीखने के लिए हमारे यहाँ कुरान में कहा है कि सीखने के लिए चीन तक जाना पड़े तो जाओ पढ़ने के लिए।
नहीं, हमारे लिए तो वो रोजी रोटी की भाषा है, हम तो रोजी रोटी वाली भाषा सीखेंगे लेकिन धर्म बड़ी चीज है।
नहीं, सबके लिए है, किसी आपके लिए नहीं है। नहीं नहीं, भाषा जो है, भाषा हमेशा आपको रोजी रोजगार और व्यक्तित्व का निर्माण कैसे होगा, किस तरह से होगा। संस्कृत को भारत में ही अध्यापक नहीं मिलते हैं, बहुत से संस्कृत विद्यालय हैं।
सोचिए, मुसलमान नहीं मानने के लिए तैयार है, सवर्ण अपनी के पोस्ट क्लियर कर चुका है। और मैं जैनियों और बुद्धिस्टों के बारे में बता दूं कि वो सबसे पढ़े लिखे लोग हैं। भारत में सबसे ज़्यादा एजुकेशन जैन समाज के लोगों में है, बुद्धिस्ट समाज के लोगों में है। मैं ओबीसी का, ओबीसी से हूँ। मैं किसान जातियों से रिक्वेस्ट करता हूँ जो ओबीसी कम्युनिटी में नहीं लेकिन किसान हैं, चाहे वो जाट हो, चाहे पटेल हो, मराठा हो, गुर्जर हो, आप लोग बिल्कुल मोहन भागवत की बात मत मानिएगा, क्योंकि आपकी अभी मीडिया, जुडिशियरी, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में भागीदारी नहीं हुई है।
और सोचिए, ये खास कर इशारा किया गया शेड्यूल कास्ट के लोगों की तरफ कि मूछ रखिए, मंदिर में आइए, शमशान घाट एक होगा, इंग्लिश पढ़ना छोड़ दो और नौकरी का पीछा करना छोड़ दो। इन्होंने सही कहा, शेड्यूल कास्ट के हिस्से में शेड्यूल ट्राइब का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है, उनके भी हिस्से में जल जाए।
एक बात, अड़तालीस हज़ार नियुक्तियाँ हुई हैं एक साल के अंदर प्राइवेट बैंकों में, जो शेड्यूल कास्ट ओबीसी एससी नहीं है, एक आध माइनॉरिटी में है।
हम्म।
अड़तालीस हज़ार ये जो बैंकों में, बैंकों का निजीकरण किया गया, उसमें वैकेंसी भरना तो अलग, जो है उनकी भी छटनी हो रही। और प्राइवेट बैंकों में अड़तालीस हज़ार नियुक्तियाँ हुई हैं एक साल के अंदर, और उसमें एक भी ओबीसी एससी रिजर्वेशन नहीं।
चलिए,
और उल्टा एससी के बारे में तो ये बता दें आपको कि बैंक या कोई भी प्राइवेट कंपनी के लोग कहते हैं कि हम अगर इनको टाइट करेंगे, काम करने के लिए मजबूर करेंगे, तो ये हमारे पर हरिजन एक्ट लगवाएंगे, इसलिए नहीं रखेंगे इनको नौकरी में। एक नई समस्या आ गई देश में अब।
क्या क्या करेंगे आप लोग? आए छोड़ेंगे आप लोग धर्म के लिए इतना नहीं कर सकते, अंग्रेजी छोड़ दीजिए। अब तो आपको घोड़ी चढ़ सकते हैं, मूछ रख सकते हैं, शमशान घाट एक है, एक नौकरी छोड़नी है और अंग्रेजी छोड़नी है, जो बाबा साहब ने आपको कहा था अंग्रेजी पढ़िए।
सर, ये घोड़ी चढ़ना, मूछें रखना, ये सब पिछड़ेपन की निशानी है। आज भाई बता रहे थे कि चांद पर और मंगल ग्रह पे पहुंच चुका इंसान, तो इन चीज़ों से हम लोगों की कोई प्रगति नहीं होती। प्रगति होती है एक शिक्षा लेने से और शिक्षा का प्रचार प्रसार करने से, और शिक्षा ग्रहण करके उसको जीवन में समाज के, के काम आ जाए और अपने काम आए, यही इसलिए हम लोग शिक्षा की तरफ हम बाबा साहब के द्वारा प्रेरित किए गए और उससे कुछ परसेंट लोगों का भला हुआ है। और मैंने पहले भी बोला था कि इन लोगों को वो जो है वो इनकी आंखों में चुभ रहा है कि भाई विनोद पवार जैसे लोग या मेरे जैसे और लोग तो क्यों आज ये यहाँ पर यहाँ तक पहुँच गए हैं। अभी अनुराधा तिवारी जी के बारे में बता रहे थे कि वो कुछ कह रही थी कि कोई फ्लैट है या सरकारी नौकरी है तो आरक्षण नहीं होना चाहिए। अभी मैं सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट से की ऑब्जर्वेशन आई है कि समीक्षा होनी चाहिए आरक्षण की, तो मैं माननीय सुप्रीम कोर्ट से ये अर्ज करता हूँ आपके माध्यम से कि जो सीवर में डेथ हो रही है, जो सीवर में बन रहे हैं, तो उसके लिए भी कोई ऑब्जर्वेशन देंगे, उसके लिए भी कोई कानून बनाएंगे, उनके उस पर उस पर दंड देंगे?
अरे आप लोग नौकरी छोड़ेंगे कि नहीं? नौकरी का लालची बताइए।
सर, नौकरी तो रही कहाँ है जो हम छोड़ेंगे।
तो आप तो कट, अब तो हिंदू जो धर्म में आपको जगह मिल रही है ना।
मूछ रख सकते हैं, शमशान घाट जा सकते हैं, घोड़ी चढ़ सकते हैं,
सर इससे कोई भला नहीं होने वाला लोगों को।
नौकरी चाहिए, अंग्रेजी चाहिए।
बिल्कुल चाहिए नौकरी और अंग्रेजी भी जरूरी है।
अब क्या करेंगे ये क्या है?
सर ये इसी बात में मैं ऐड करना चाहता हूँ कि हिंदू धर्म में जगह मिल रही है। हिंदू धर्म में सिर्फ एक तरीके के शेड्यूल कास्ट को जगह मिलेगी, जो मेजॉरिटी सवर्ण सोचते हैं, जो आरक्षण विरोधी होगा।
हम्म।
आरक्षण बिना आरक्षण लिए बिना आओ
उसको पुजारी बना देंगे या सिर्फ चढ़ावा चढ़ाने के लिए छूट मिलेगा?
चढ़ावा चढ़ाने के लिए पुजारी नहीं बनाएंगे, पुजारी नहीं बनाएंगे, वो तो मनुस्मृति फॉलो करते हैं कि जी आज इनका बस चले आज भी शीशा डलवा देंगे कान में। और, अ, जो है सवर्ण सिर्फ दो सूरतों में RSS का समर्थन करेगा कि मुसलमान को टाइट रखो तब तक हम सब, अ, RSS का समर्थन करेंगे, और आरक्षण विरोधी बातें करते रहो। ये दो चीजें करते रहो, सवर्ण, अ, क्या कहते हैं RSS का समर्थन करेगा।
लेकिन वो वो धर्म बचाने के लिए हिंदी मतलब अंग्रेजी नहीं छोड़ेगा सवर्ण।
देखिए अंग्रे-, हम कहते थे कि भैया संस्कृत में हमें बड़ा बताते हैं हमारे घर वाले कि एस्ट्रोफिजिक्स भी था, कि हनुमान चालीसा में सूरज की, धरती से सूरज की दूरी बताई हुई है। तो हम अमेरिका पहले कैसे पहुंच गए चांद पे? अंग्रेजी थी उनके पास, अंग्रेजी वाले पहुंचे ना, संस्कृत वाले थोड़ी पहुंचे।
उससे पहले हनुमान, उससे पहले हनुमान जी सूरज को निगल चुके हैं।
हाँ, हनुमान जी सूरज के निकल चुके हैं। फ-, सूरज एक है क्या, इनसे पूछ लो जरा। हाइड्रोजन का गोला है वो, हाइड्रोजन से जलता हुआ गोला।
अरे ये तो विज्ञान कहता है ना, धर्मशास्त्र तो अलग चीज कहता है ना सर।
हम्म सर वही तो धर्मशास्त्र अगर कहता है तो चांद पे पहुंच जाते।
मेरा सवाल इतना है कि क्या सवर्ण समाज के लोग जो हिंदू धर्म के सबसे बड़े लाभार्थी हैं, जिनका मंदिरों पर कब्जा है, जो पुजारी हैं, जो ट्रस्टी हैं, क्या वो मोहन भागवत की बात मानेंगे?
हाँ हाँ हम्म हम्म
नहीं, इतना बड़ा राष्ट्रवादी संगठन है।
हम्म देखिए बहुत ज्यादा जागरूक समाज है सवर्ण समाज, बहुत ज्यादा जागरूक है। मैं आप ये तारीफ बता रहा हूं उनकी कि वो अपने बारे में बहुत कुछ जानता है, अपने अधिकारों के बारे में बहुत क्लियर है वो, कि वो अपने निजी जीवन में किसी को नहीं घुसने देगा, चाहे वो ब्रह्मा आ जाए उतर के।
ओ भाई साहब,
मैं अपने, मैं अपने घर में ये बात कहता हूं, मैं अपने घर में अपनी मां से ये बात कह देता हूं कि भैया मेरे निजी जीवन में आपको भी अलाउड नहीं है कि मैं अपने जी-, निजी जीवन में क्या कपड़ा पहनूंगा, क्या बात करूंगा, क्या बोलूंगा, क्या मेरा प्रोफेशन होगा। ये किसी को घुसने नहीं देगा सवर्ण समाज। और हाँ, जब तक आप आरक्षण विरोधी हैं सवर्ण समाज आपके साथ है, जब तक आप मुसलमान विरोधी हैं सवर्ण समाज आपके साथ है। ये मैं अपने डिनर टेबल की बातें आपको बता रहा हूं, हमारे जब पूरी फैमिली इकट्ठा होती है।
तो RSS की तो बात आपको कल सर्वे पर है, कल मैं धारण को एक टास्क दूंगा कि जाएं सवर्ण समाज से सर्वे करें, सिर्फ दो सवाल कि क्या सवर्ण समाज RSS के कहने पर क्या अंग्रेजी का त्याग करेगा, क्या वो सरकारी नौकरी का पीछा छोड़ेगा?
जी जरूर। हम्म।
फिलहाल यहाँ मुस्लिम कम्युनिटी के लोग तो नहीं छोड़ने के लिए तैयार हैं। मैं ओबीसी का हूं, मैं किसान जातियों से भी अपील करता हूं कि आप भी अंग्रेजी को मत छोड़िए, किसान और नौकरियों के पीछे लगे रहिए, नौकरी बहुत जरूरी है। सारे मलाईदार पदों पर सवर्ण समाज के लोग पहुंचे हुए हैं। ये ये क्या चाहती है RSS? अब अब हिंदू मुस्लिम से काम नहीं चल रहा है तो नया सगुफा छोड़ा जा रहा है।
देखिए, RSS अब जाके एक्सपोज हुई है, अब दो चार पाँच साल के अंदर एक्सपोज हुई है। इसके पहले तो RSS मेन स्ट्रीम में नहीं थी, BJP थी। और रहा सवाल अभी आपने कहा कि गटर वाली बात, ये सिर्फ मरते तो कुछ लोग हैं, हाईली ड्रिंकिंग को बहुत ज़्यादा शराब पिलाया जाता है ठेकेदारों के थ्रू।
और वो मरे ना मरे, अगर गटर में डूब के नहीं मरेंगे तो शराब पी के एक दिन मर जाएंगे। और जो साठ सत्तर साल आम आदमी अस्सी साल जीता है वो साठ पैंसठ तक जाते जाते मर जाते हैं, चाहे गटर में जाएं या ना जाएं, क्योंकि उनसे उस काम को कराने के लिए बहुत ज़्यादा उनको शराब दी जाती है। शराब, कच्ची शराब पिलाया जाता है, तब वो गटर में उतरते हैं। ये हम ग्राउंड जीरो की बात बता रहे हैं जो हम देखते हैं समाज में। मरते तो दो चार हैं।
तो आप लोग की जिम्मेदारी नहीं, मुस्लिम कम्युनिटी की जिम्मेदारी नहीं कि इसके खिलाफ आंदोलन खड़ा किया जाए।
नहीं, मुसलमान में भी गटर में उतरने वाले लोग हैं, मुसलमान भी मरते हैं। आपको क्या लगता है?
मतलब गटर में दलित, पिछड़ा, आदिवासी, मुसलमान ही उतरता है,
मुसल, मुसलमान भी उतरता है, मुसलमान भी जो गरीब हैं, हमारे यहाँ भी मेहतर कम्युनिटी के लोग हैं ना, बाकायदा उनको शेड्यूल कास्ट का रिजर्वेशन भी है, लेकिन वो गटर में रहेंगे। इतना आप देखिए, मैं एक गांव का सर्वे बता दूंगा आपको, इतना रिजर्वेशन होने के बावजूद भी आप दलित बस्ती में एक भी सिपाही, एक भी मास्टर नहीं मिलेगा। कोई बहुत खोजने पर एक आध कोई चपरासी बैंक में मिल जाएगा।
जो बुद्धिस्ट नहीं हुआ है वो, नहीं तो शेड्यूल कास्ट के लोग बड़े बड़े पदों पर हैं।
नहीं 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 नहीं, बुद्धिस्ट, बुद्धिस्ट की बात नहीं।
अरे सर, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं।
आबादी के हिसाब से चीफ जस्टिस तो मुसलमान सब लोग हैं, मतलब अब सबको, सबको आप एक आदमी को नहीं जोड़ सकते ना।
हम्म। हम्म।
अगर आपके पांच बच्चे हैं, एक बच्चा कलेक्टर बन गया तो चार बच्चे को कलेक्टर तनख्वाह दे देगा कि हमारी तनख्वाह से तुम लोग भी जियो।
मतलब सवर्णों के मुकाबले अ, मतलब स्थिति बहुत खराब है।
नहीं, सवर्ण के पास एक भूमि का बड़ा हिस्सा उनके पास है, उनकी रोजी रोटी उनसे चलती है, और उसी चार पाँच बीघे खेत भी है उनके पास, तो उससे वो दस लोगों को मतलब उनके सामने चरपाई पे नहीं।
अच्छा, वो RSS की बात मानेंगे कि नहीं, क्योंकि कट्टर संगठन हिंदू संगठनों के वो संगठन है, पूरा हिंदू समाज उसको राष्ट्रवादी कहता है। क्या सवर्ण समाज इस बात को मानेगा कि नहीं कि अंग्रेजी छोड़ दिया जाए, नौकरी छोड़ दिया जाए?
नहीं, सवर्ण समाज तो अंग्रेजी, अंग्रेज के ज़माने में अंग्रेज के साथ थे, आज़ादी से पहले वो लोग अंग्रेज़ों के साथ थे, मुग़लों के साथ भी थे, उसके पहले भी सम्राट अशोक साहब के साथ भी थे।
मुगलों के साथ भी थे। हाँ।
ऐसा नहीं है।
जहां सत्ता वहां सवर्ण।
जहाँ पे सवर्ण यही कह सकते हैं कि उनको कल भी मैंने आपसे कहा था कि वो हालात को देख करके अपने को एडजस्ट। हेडगेवार जी जो है जब जेल गए थे तो नॉर्मल आदमी जेल जाता है तो नहीं, हेडगेवार जी भी गए थे, एक बार जेल गए थे।
हेडगेवार या सावरकर? हाँ।
इन लोगों को कैसे ये लोग एडजस्ट कर लेते हैं, वो जेलर को पटा लिए, और जब जेल से छूटे तो सारे कपड़े उनके टाइट हो गए थे। आम आदमी जेल जाता है तो दुबला होके आता है, और ये मोटे होके निकले उसमें से।
अच्छा।
मतलब वो कपड़ा जो है जो इनका था, जब वो पहने तो टाइट हो गया था, क्योंकि जेल में अच्छा भोजन वगैरह सब इनको अलग व्यवस्था मिलती थी। तो RSS एक चीज़ सिखाती है कि आपको गुस्सा नहीं करना है, एग्रेशन में नहीं रहना है, और ठंडे दिमाग से मारना है। आप जब बहुत ओबीसी एससी एसटी की प्रॉब्लम है, क्योंकि इतना बोझ है उसके शरीर पर, परिवार का बोझ, बच्चों की पढ़ाई का बोझ, सपनों का बोझ है, OBC S C S T के पास जो है ना, एक सपनों का बहुत बड़ा बोझ लेके जीता है इंसान, आम इंसान। 99 percent O B C S C S T मुसलमान सपनों का बोझ लेके जीता है। उस सपनों के बोझ में इतना दबा रहता है कि एग्रेशन में रहता है। उसमें से एग्रेशन में रहते हैं तो बच्चे भी एग्रेशन में रहते हैं, परिवार टूटने के करीब सब लोग, और छोटे पंद्रह सोलह साल की उम्र में ही उनको रोजगार करना पड़ता है। कोई ठेलिया चला रहा है तो बारह साल की उम्र में, आठ साल की उम्र में बेटा बेटी जो है माँ के साथ खेतों में काम करने चले जाते हैं। थोड़ा बड़े होते हैं तो बाप के साथ ठेलिया खींचने चले जाते हैं, और थोड़ा बड़े होते हैं तो बाप के साथ मजदूरी करने चले जाते हैं। जो आ, जो बच्चा अपने बाप को गाली खाते देखा, जो बच्चा एक खांची गोबर अगर यहाँ से वहाँ फेंक दे तो उसको बीस गाली मिलती है। जिस बच्चे ने अपने बाप को पूरी बचपन में गाली खाते देखा, क्या वह प्रतिकार कर सकता है किसी बात का? लड़ सकता है। हमको, हम लड़ सकते हैं ना, क्योंकि हमने अपने बाप को इज्जत पाते देखा। तो हम कोई बात गलत होती है तो हम भागवत जी को भी कह देते हैं कि आप ये गलत बात बोल रहे हैं। एक सिपाही को नहीं बोल सकते, गांव के मुखिया को नहीं बोल सकते, गांव के पांच बीघा के जो काश्तकार है ना, उनको भी नहीं बता सकते कि आपने पैर, एक पैर में नीला मोजा पहन लिया है, एक पैर में लाल मोजा पहन लिया है। अगर कोई शेड्यूल कास्ट का बच्चा देख रहा है कि उसका मालिक जो है, जिसके खेतों में वो गुलामी कर रहा है, अगर एक पैर में लाल मोजा पहन ले और एक पैर में नीला गलती से पहन ले, तो उसकी इतनी हैसियत नहीं कि वो बता सके कि आपने पैर में गलत मोजा पहन लिया, ठीक कर लीजिए। इतनी भी ताकत नहीं है।
लेकिन आज के समय में तो बहुजन मुसलमान की हालत हो गई, बहुजन समाज तो लड़ रहा है।
सर, कहीं नहीं लड़ रहा है बहुजन समाज, कहाँ लड़ रहा है? खाली अपनी संख्या दिखाने से तो नहीं होगा। जब चुनाव आता है तो आप तो BJP RSS का साथ दे देते हैं। अगर आप नहीं भी दें तो बहन जी तो दे देंगी ना। आप नहीं देंगे, वोटर नहीं देगा, वो वो RSS के खिलाफ रहता है। मुसलमान ही नफरत नहीं करता RSS से, पंजाबी कम्युनिटी भी नफरत करती है।
तो आपके मौला इमाम तो कह रहे हैं कि वो राष्ट्रपिता हैं।
एक पूरा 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 हो जाने दीजिए, उन लोग की बात छोड़ दीजिए।
तो मायावती की बात छोड़ दीजिए, आम आम बहुजन तो रोजी रोटी के साथ है।
इलियासी इलियासी साहब जो कह रहे हैं कि राष्ट्रपिता हैं, वो चौदह से पहले कहते थे कि सोनिया हमारी राष्ट्रमाता है, सोनिया जी राष्ट्रमाता है, वो राष्ट्रमाता कहते थे। फिर जब सरकार बदल जाएगी चौबीस में तो फिर सोनिया जी को राष्ट्रमाता कहेंगे। ये लोग सत्ता के करीब रहना चाहते हैं, इनको इससे
तो फिर आप दूसरे पर, जब मुस्लिम कम्युनिटी के लीडरान ऐसे हैं तो फिर आप दूसरे पर
नहीं, लीडर वो लीडर वो स्वघोषित लोग हैं, उनको कोई नहीं मानता है, स्वघोषित होता है।
सवाल मेरा सवाल मेरा वही RSS के जो RSS प्रमुख ने जो कहा है उसको मुसलमान मानेगा नहीं मानेगा, मानना चाहिए नहीं मानना चाहिए?
अच्छा, मैं कह रहा हूँ कि बीच सड़क पर मस्जिद बनी है, आप सर्वे करा रहे हैं ना मस्जिद मदरसे का, तो भागवत जी गए तो उनको लगा ना कि बीच चौराहे पर मस्जिद बनी है, वो तो अनऑथराइज है, चौराहे पर तो मस्जिद नहीं बन सकती, उसको तोड़वाएंगे।
इसीलिए इसीलिए राष्ट्र, इसीलिए वो राष्ट्रपिता हैं।
अरे सवाल मेरा यह है कि सवाल मेरा ये है कि आप लोग पूरी कम्युनिटी की बात करें तो क्या मुस्लिम कम्युनिटी इस बात को मानेगी कि नौकरी नहीं चाहिए और अंग्रेजी छोड़ देना है?
देखिए, मुसलमान तो भाजपा के किसी चीज़ को भी नहीं मानते।
बिल्कुल, ये मुसलमानों के साथ प्लस पॉइंट है कि वो RSS मोहन भागवत की बात क्यों माने जब वो BJP को वोट करता ही नहीं है मास लेवल पर। शेड्यूल कास्ट के लोग भी बहुत कम वोट करते हैं BJP को, शेड्यूल ट्राइब करते हैं, पिछड़ा करता है, किसान जातियां करती है। जो इंटेलेक्चुअल है शेड्यूल कास्ट के, उनको लगता है कि वो बात नहीं मानेंगे। लेकिन सबसे बड़ी खास बात यह है इस बातचीत में कि जो सवर्ण समाज है जिसके लिए RSS काम करता है, जिसका ये संगठन है, वो भी नहीं चाहेगा कि अंग्रेजी छोड़ दे और नौकरी का पीछा छोड़ दे।
इसका एक और कारण है सर कि हमें पंचतंत्र की कहानियां बड़ी सुनाई जाती थी कि पंचतंत्र की कहानियां बड़ी सुनो, उसमें डिप्लोमेसी है बहुत अच्छी। वहां पे दो कैरेक्टर हैं, शेर का और लोमड़ी का। सारी पंचतंत्र की कहानियों में शेर और लोमड़ी की दोस्ती है। शेर जो है वो सत्ता का प्रतीक है और लोमड़ी ब्राह्मण है।
अरे आप नहीं कहेंगे इस तरह की भाषा,
हमेशा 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 जो सर ने कहा कि सत्ता के करीब रहने वाले हैं, मैं लोमड़ी जानवर को नहीं कह रहा हूं, मैं जानवर नहीं कह रहा हूं किसी एक कम्युनिटी को, स्वभाव लोमड़ी वाला है कि सत्ता के हमेशा करीब रहो।
स्वभाव है।
जो भी सिस्टम में पावरफुल व्यक्ति होगा ना, उसके हमेशा करीब रहने की कोशिश करेगा अपर कास्ट, वो वहां पे बच जाएगा, उसकी पावर की वजह से कुछ भी एट्रोसिटी होती है बच जाएगा।
नहीं, सवाल ठीक है, चलिए। मोहन भागवत की बात मानेंगे कि नहीं? धर्म बचाने के लिए, संस्कृति बचाने के लिए संस्कृत को अपनाएंगे अंग्रेजी छोड़ के?
नहीं नहीं, उसी का उसी का पार्ट टू है ये, लोमड़ी वाली थ्योरी का पार्ट टू है। सबसे पहले बिट्रे भी लोमड़ी करती है शेर को।
इसका मतलब है कि ये पूरा जो सगुफा छोड़ा गया है RSS के द्वारा, वो एससी हिंदू के लिए, ओबीसी हिंदू के लिए और किसान हिंदू के लिए। किसान हिंदू मैं जब कहता हूं तो पटेल और मराठा, और जब मैं पिछड़ा हिंदू कहता हूं तो जाट, गुर्जर, पटेल, मठार, मराठा, यादव, कुर्मी, कोयरी सब लोग आ जाते हैं, जिनका आरक्षण खत्म हो गया है पटना में। अब शेड्यूल कास्ट के लोगों को बिल्कुल ये बात हजम नहीं होगी क्योंकि वो सिस्टम में है। सोचिए, आप कल्पना कीजिए कि किस तरह का शातिरपना राजनीति हो रही है। जब आपके बच्चों के लिए स्कूल कॉलेज खुला है तो वो,
आज मैं एक कार्यक्रम में गया था तो भाजपा के एमओएस मिनिस्टर आए थे। वहाँ पे हिंद हिंदी दक्षिण भारत के वो मिनिस्टर हैं। हिंदी बोलने, हिंदी से जो सवाल पूछे थे उनके सवाल का जवाब नहीं हो रहा था, जवाब नहीं दे रहे थे वो लोग। सबसे पहले तो उनको ठीक करना चाहिए ना।
तो मैं पिछड़े समाज के होने के नाते कहता हूं कि बिल्कुल अंग्रेजी पढ़िए और सरकारी नौकरी को तलाश कीजिए। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया दीजिए, पूरी बातचीत पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है, क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया बहुत जरूरी है। कैमरा नासिर के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi. National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।